हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कैसे अपने खराब CIBIL Score को सही कर सकते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं, अगर आपका खराब CIBIL Score है तो आपको बैंक लोन नहीं देगी, या अगर आपको कम इंटरेस्ट रेट पे लोन चाहिए तो आपको मिनिमम 750 का स्कोर मेंटेन करना काफी इंपॉर्टेंट है। तो आज इस वीडियो में आपको मैं कुछ ऐसे आसान तरीके लेके आया हूँ जिसमें आप अपने CIBIL Score को सही भी कर सकते हैं और साथ ही साथ जिससे आपको आगे जाके लोन लेने में दिक्कत नहीं हो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब करना, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना। सबसे पहले आपको अपनी एक CIBIL रिपोर्ट निकालनी पड़ेगी, क्योंकि बैंक में जब भी आप लोन अप्लाई करते हैं तो बैंक सबसे पहले आपके CIBIL को चेक करता है, और बैंक जब भी लोन आपका रिजेक्ट भी हो जाता है तो बैंक कभी भी आपके CIBIL को शो नहीं करता। तो इसलिए अगर आप अपनी कोई थर्ड पार्टी वेबसाइट से CIBIL रिपोर्ट निकालते हैं, जैसे कि पैसा बाजार, पॉलिसी बाजार, मल्टीपल वेबसाइट है, वहां से अगर आप अपनी CIBIL रिपोर्ट निकालते हैं तो वहां पर आपको छह से सात महीने पुराना डेटा मिलता है, जिससे एवरेज आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन आपकी नहीं मिल पाती है। और अगर आप वही चीज़ अपने ऑफिशियल वेबसाइट CIBIL डॉट कॉम के वेबसाइट से रिपोर्ट निकालने जाते हैं तो उसके लिए आपको फाइव फिफ्टी रुपीज़ पे करना पड़ता है। तो इसके रिलेटेड भी मैंने एक वीडियो बना के रखी है, जिसका लिंक नीचे मैं आपको डिस्क्रिप्शन में आई बटन दे दूंगा। तो आप फ्री में अपने ऑफिशियल वेबसाइट CIBIL डॉट कॉम की वेबसाइट से आप फ्री में CIBIL रिपोर्ट निकाल सकते हैं। CIBIL रिपोर्ट निकालने के बाद सबसे पहले आप अपने CIBIL Score चेक कर लीजिए, क्योंकि अगर CIBIL में आप एक्टिव हैं तो आपका स्कोर 300 से 800 के बीच में रहेगा। अगर आप CIBIL में एक्टिव नहीं है तो आपका स्कोर माइनस वन या जीरो रहेगा। उसके बाद उसमें यह भी क्रॉस चेक कर लीजिए कि आपके कितने सारे अकाउंट अभी भी उसमें ओपन दिखाई दे रहे हैं। अगर आपने कोई लोन अगर आपने लिया है, टाइमली पेमेंट कर दिया है, क्लोज कर दिया है, उसमें अभी भी ये चीज़ ओपन दिखाई दे रही है तो जिससे आपकी CIBIL खराब होती है, तो उन चीज़ों को आप मार्क करके रख लीजिए। उसके बाद उसमें यह भी क्रॉस चेक कर लीजिए कहीं नहीं आपने जो टाइमली रिपेमेंट कर रहे हैं, मंथली आप ईसीएस के थ्रू या ईएमआई आप पेमेंट कर रहे हैं बैंक को, कहीं ना कहीं कभी कभी क्या होता है कि आपने एक दो दिन आगे पीछे पेमेंट कर दिया है, बट वो बैंक क्या करती है उस चीज़ को बाउंस दिखा देती है, जिससे आपकी CIBIL खराब हो जाती है। तो आप उन चीज़ को भी मार्क करके रख लीजिए। साथ ही साथ उसमें यह भी क्रॉस चेक कर लीजिए कहीं आपने कोई लोन अगर आपने सेटलमेंट करवा लिया है और आपने ये चीज़ क्लोज हो चुकी है, बट अभी भी CIBIL में वो चीज़ की आउटस्टैंडिंग अभी भी शो कर रही है, पेमेंट अभी भी शो कर रहा है, ओवरड्यू शो कर रहा है, तो आप उन चीज़ को मार्क कर लीजिए। मार्क करने के बाद आप CIBIL को एक मेल कर दीजिए, जो आपका CIBIL रिपोर्ट है वो प्लस आपके पास जो भी डॉक्यूमेंट्स है वो आप अटैच कर लीजिए। अटैच करने के बाद आप एक CIBIL को मेल कर दीजिए। CIBIL की जो मेल आईडी है info at the rate CIBIL dot com, I N F O at the rate CIBIL dot com, इस पर आप एक मेल कर दीजिए। मेल करने के बाद आपको सात दिन में रिवर्ट बैक आ जाएगा, आपकी क्वेरी सॉल्व हो जाएगी और आपको CIBIL के द्वारा एक फाइनल एक फ्रेश रिपोर्ट फिर से मिल जाएगी, जिसमें आपको प्रॉपर बता दिया जाएगा कि आपकी ये रिपोर्ट सॉल्व हो चुकी है, आपकी जो क्वेरी थी वो सॉल्व हो चुकी है और आपकी ये रिपोर्ट आपकी इसको जो करंट अपडेटेड स्कोर रहेगा वो भी आपको उसमें करंट अपडेट मिल जाएगा। सेकंड ऑप्शन में आप एफडी अगेंस्ट क्रेडिट कार्ड के थ्रू आप अपने CIBIL को इंप्रूव कर सकते हैं। आज के डेट पे मल्टीपल बैंक ऑफर कर रही है एफडी अगेंस्ट क्रेडिट कार्ड, जिसमें आईसीआईसीआई, एचडीएफसी है। आप जो भी एफडी अमाउंट रखेंगे उसका बैंक इंटरेस्ट भी आपको देगी और एक क्रेडिट कार्ड भी देगी। मीन्स जैसे कि अगर हम आईसीआईसीआई की बात करें तो आपने जैसे समझिए कि आईसीआईसीआई में क्या फैसिलिटी है कि बीस हज़ार से लेकर तीन लाख के बीच में आप जो भी एफडी अमाउंट रखते हैं उसके सेवेंटी परसेंट लिमिट का आपको कार्ड मिलेगा। उस कार्ड को आप मिनिमम आठ महीने से लेकर एक साल तक अच्छे से यूज करिए। आप एक साल तक यूज करने के बाद आपकी CIBIL ऑटोमेटिकली इंप्रूव हो जाएगी और आपको जो भी एफडी अमाउंट का जो बैंक का इंटरेस्ट रहेगा वो भी आपको रिटर्न मिलेगा।
उसके बाद आप कार्ड वो रिटर्न कर दीजिए बैंक को। अगर आपको कार्ड को यूज़ करना है तो आप यूज़ करते जाइए, और आपको मल्टीपल बैंक के और भी नए ऑफर आएंगे क्रेडिट कार्ड और लोन लेने के लिए, तो आप उनको भी अप्लाई कर सकते हैं। थर्ड ऑप्शन आपके पास है ई एम आई डेबिट कार्ड के थ्रू। अगर आपकी CIBIL खराब है तब भी आपको एलिजिबिलिटी मिल जाएगी, अगर आपकी CIBIL काफ़ी अच्छी है तो आपको लाखों में इसकी लिमिट मिल जाएगी। आप जो भी लिमिट आपको एलिजिबल मिलती है आप गूगल में सर्च कर लीजिए आपके बैंक का क्या आपको एसएमएस करके एक कोड आपको मैसेज करना पड़ेगा। मैसेज करने के बाद आपको एसएमएस आ जाएगा बैंक की तरफ से कि आप कितने अमाउंट के लिए एलिजिबल है। उन अमाउंट में आप कोई भी फ्लिपकार्ट या अमेजन से आप एक प्रोडक्ट परचेज कर लीजिए। जितनी ईएमआई में आप प्रोडक्ट परचेज करेंगे, जो भी ईएमआई आप टाइमली उसका रिपेमेंट कर लीजिए। रिपेमेंट करने के बाद आपका क्योंकि CIBIL में वो चीज़ एक लोन दिखाई देगा, कंज्यूमर लोन दिखाई देगा, आप जो टाइमली रिपेमेंट करते हैं जिससे आपकी CIBIL इंप्रूव हो जाती है। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब करना, क्योंकि बैंकिंग से रिलेटेड आपको ऐसी वीडियो आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। Thank you.